Hello guys, welcome to back. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आज मैं वीडियो लेके आई हूँ स्नेक प्लांट से। आप आजकल हर घर में आप लोगों को स्नेक प्लांट्स मिल जाएंगे। मुझे नहीं लगता कि ऐसा भी कोई घर होगा कि जहाँ स्नेक प्लांट्स ना हो, लेकिन हम लोग स्नेक प्लांट्स को लगा तो लेते हैं, इसका महत्व नहीं जानते, इसका इम्पोर्टेंस नहीं जानते। तो आज की वीडियो में हम मैं बताऊंगी आप लोगों को स्नेक प्लांट्स के बारे में, छोटी सी जानकारी दूंगी। अगर आप लोग को अच्छी लगेगी वीडियो तो फ्रेंड्स वही लाइक, कमेंट्स और जितने नहीं होंगे तो सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि आप लोग को अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिले, अच्छी अच्छी जानकारी सुनने को मिले। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। स्नेक प्लांट ऐसा प्लांट है जो कि बहुत ही कम देख रेख में चल जाता है। एकदम इसकी आप एक बार लगा दीजिए, लगाकर इसको भूल जाइए, एकदम इसका ध्यान रखना नहीं पड़ता है, बहुत कम देख रेख करनी पड़ती है और इसका ये प्लांट जो है अच्छे से सर्वाइव कर जाता है। बस इसमें पानी एकदम नहीं देना है, हफ्ता दस दिन के बाद ही इसमें थोड़ा सा पानी जाता है समर में, और विंटर में तो पंद्रह बीस दिन बिताकर तभी थोड़ा सा पानी इसमें डाला जाता है। ये प्लांट घर में लगाने से, ये इंडोर प्लांट है और आउटडोर है, दोनों है। इंडोर भी आप इसको रख सकते हैं, आराम से सर्वाइव करता है ये, बिना किसी मतलब आप महीना भर तो आप घर में रख सकते हैं, उसके बाद चार पाँच दिन फिर बाहर निकाल के धूप दिखा दीजिए, फिर एक मंथ के लिए आप घर में रख लीजिए। और घर में ये प्लांट लगाने से ये क्या होता है, आपके घर के जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसको हटाता है और ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है। इसीलिए लोग जितने भी बड़े लोगों को देखेंगे उनके घर में, उनके बेडरूम में स्नेक प्लांट्स आपको ज़रूर दिखेगा। स्नेक प्लांट बेडरूम में लगाने से आपको अच्छी और प्यारी नींद आने वाली है बिना किसी मेहनत के। अच्छी नींद लेने के लिए स्नेक प्लांट घर में लगाइए और इसके घर में लगाने से आपके घर के जो वास्तु दोष होते हैं वो भी दूर होते हैं। स्नेक प्लांट्स को बहुत ईजिली ग्रो किया जा सकता है। इसको आप पत्ती से भी लगा सकते हो, एक पत्ती आप कहीं से भी काट के लाओ, आप उसको पानी में रख दीजिए। हाँ, ये थोड़ा समय लेता है ग्रो होने में, रख के पंद्रह बीस दिन के लिए भूल जाइए, पानी उसको हफ्ते हफ्ते चेंज करते रहिए तो ये वहाँ से बेबी प्लांट देने लगता है। आप मिट्टी में भी गाड़ देंगे इसको, पत्ती को काट के, वहाँ से भी ये बेबी प्लांट देने लगता है। मतलब ईजिली ग्रो हो जाता है। देख देखभाल भी इसकी कुछ नहीं करनी पड़ती है। अगर फ्रेंड्स आप लोग के घर है तो ठीक है, और नहीं है तो झटपट स्नेक प्लांट्स लाइए, चाहे बड़े वाले चाहे छोटे वाले। ये कई वैरायटी के आते हैं।
तो आप कोई सी भी लाइए और घर में रखिए, घर में लगाइए, घर के वातावरण को, वायु को शुद्ध करिए और घर से वास्तु दोष को भी सही करिए। घर के अपने वास्तु दोष जो हैं उनको भी आप ठीक करिए। इससे घर तो एक सुंदर भी लगता है। घर में रखा हुआ ये प्लांट बहुत सुंदर लगता है देखने में, प्यारे से पॉट्स में लगाइए, बहुत सुंदर लगता है देखने में भी और बहुत काम की चीज़ है भाई, है कि नहीं? आपका घर भी सुंदर लगेगा, आपको सुधा वायु भी मिलेगी और आपके घर के जो दोष है, वास्तु दोष है, वो भी दूर होंगे। यानी फ़ायदा ही फ़ायदा है इस प्लांट्स को लगाने से। फ्रेंड्स, मेरे घर भी दो है, मेरी वीडियो जो मैंने डाली है उसमें भी मेरे घर के ही वो दोनों प्लांट्स हैं। और ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियो देखनी है तो बेल बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। पता नहीं क्यों आजकल मेरी जीभ बड़ी लड़खड़ा जा रही है। <laughs> बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको अच्छी अच्छी सॉरी अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care friends.